नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, भारत एक ऐसा इतिहास रचने जा रहा है जो अब तक कुछ चुनिंदा देश ही इस पूरी धरती पर रच चुके हैं, लेकिन इसे करना बहुत ही ज़्यादा कठिन काम है। तो भारत अगर इसे सफलतापूर्वक अंजाम दे देता है तो भारत जो सुपर पावर यानी कि सैन्य super power, military super power बनने की दौड़ में बहुत आगे आ जाएगा और भारत को ये पूरी दुनिया में एक मेजर सुपर पावर का दर्जा आसानी से दिलवा जाएगा। क्या है ये, इसे सब कुछ आपको तो मैं डिटेल से बताऊंगा ही। साथ ही अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि यहाँ आपको मिलती है defence, foreign policy, finance related प्रतिदिन तीन तीन वीडियो। तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो आप एक भी वीडियो मिस नहीं कर पाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों, सैन्य अड्डा दुनिया का जो सबसे ताकतवर देश होते हैं, जो बहुत ही ज़्यादा फाइनेंशियल कैपेबल होते हैं, वही देश इसे बना पाते हैं। अपने देश की भी बात कर रहा हूँ मैं। वहीं बात करें जो विदेशों में होते हैं, विदेशों में सैन्य अड्डा बनाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल काम है, क्योंकि इसके लिए आपके पास बहुत ही ज़्यादा डिप्लोमेटिक पावर होनी चाहिए, बहुत ही ज़्यादा फाइनेंशियल पावर होनी चाहिए और बहुत ही ज़्यादा मिलिट्री पावर भी होनी चाहिए। इन तीनों का बिल्कुल बैलेंस कॉम्बिनेशन होगा तभी आप इसे कर सकेंगे। इसके अलावा एक चुनौती इसमें सबसे ज़्यादा होती है कि आपके दुश्मन देश आपको ये करने से हमेशा रोकेंगे, क्योंकि उन्हें पता है कि जब भी युद्ध जैसी स्थिति होगी या कहीं दुनिया में इन्फ्लुएंस बढ़ाना चाहेगा आपका दुश्मन देश, तो ये सैन्य अड्डा आपकी बहुत ज़्यादा मदद करेंगे। लेकिन विदेशों में सैन्य अड्डा बनाना बहुत ही ज़्यादा भारी काम है। कैसे? देखिए, अगर आप अपने देश में ही एक छोटा सा सैन्य अड्डा बनाएंगे ना, तो वहीं आपको अरबों डॉलर के हथियार तैनात करने पड़ेंगे। जी हाँ, अपने देश में ही। वहीं अगर विदेशों की बात करें तो वहाँ पर भी आपको हर काम बिल्कुल बेस से स्टार्ट करना पड़ेगा। आपको वहाँ पर डिफेंस सिस्टम तैनात करने पड़ेंगे अपने बेस की सुरक्षा के लिए। इसके अलावा आपको एक ऐसा देश ढूंढना पड़ेगा जो हमेशा आपके पक्ष में रहे। ऐसा नहीं कि आपने अरबों डॉलर खर्च किए, सैन्य अड्डा बनाया और वहां पर आपके खिलाफ उसी देश में विरोध शुरू हो जाए और आपको वहां से फिर भागना पड़े। ऐसा नहीं, आपको एक परमानेंट बेस आपको देखना पड़ेगा। सबसे और सबसे मुश्किल काम होता है आपको वहां पर अरबों डॉलर के अपने प्रीमियम लाइन वेपन्स वहां पर डिप्लॉय करने पड़ते हैं। प्रीमियम लाइन के जो शिप्स होते हैं जो सबसे खतरनाक होते हैं वो आपको तैनात करने पड़ते हैं ताकि उस सैन्य अड्डे की ताकत बनी रहे और इफेक्टिव रहे वो सैन्य अड्डा। भारत ने भी कोशिश करी, भारत के पास सब चीज़ है, हथियार भी है, डिप्लोमेटिक पावर भी है। और इसी के आधार पर भारत ने पिछले छः से सात सालों में बहुत कोशिशें करी है कि हम एक सैन्य अड्डा बना ले सेशल्स में। जी हाँ, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं सेशल्स की लोकेशन, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लोकेशन है। यहाँ से भारत पूरे हिंद महासागर के जो रीजन है, एक खास रीजन पर बहुत ही आसानी से चीन की गतिविधियों पर नज़र रख सकता है और साथ ही चीन का इन्फ्लुएंस जो अफ्रीका में बढ़ रहा है उस पर भारत नज़र बनाए रख सकता है कि कैसे कौन सी शिप अफ्रीका से होकर जा रही है चीन। हर एक चीज़ पर भारत की एक तरीके से नियंत्रण भी रहेगा कि अगर युद्ध जैसी स्थिति होती है तो अफ्रीका से चीन की सप्लाई भी भारत बंद कर सके। इसलिए सेशल्स की लोकेशन बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण मानी जाती है। लेकिन भारत पिछली बार जब 2019 में हमने कोशिश करी थी तो बिल्कुल ऐन वक्त पर चीज़ें भारत के लिए पलट गई थी, वरना भारत कामयाब हो ही गया था।
ऐन वक्त पर चीन ने जो सेशल्स की जो विरोधी पार्टियाँ हैं, मतलब कि सरकार विरोधी पार्टियाँ हैं, उनके खिल, उनके साथ मिलकर भारत के खिलाफ वहाँ पर बहुत ज़्यादा विरोध प्रदर्शन करवा दिए थे। इस वजह से वहाँ की सरकार को पीछे हटना पड़ा और भारत को भी पीछे हटना पड़ा है। लेकिन अब भारत ने बिल्कुल फ्रेश अटेम्प्ट किया है। भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर जा रहे हैं सेशल्स और बताया जा रहा है कि कोई ना कोई समझौता अंतिम रूप तक पहुँच जाएगा, क्योंकि भारत ने विपक्षी पार्टियों को भी काफ़ी हद तक सेशल्स की साध लिया है। इसलिए भारत के लिए अब चीज़ें काफ़ी आसान होती जा रही है और चीन बिल्कुल नहीं चाहता कि भारत सेशल्स में एक सैन्य अड्डा बनाए। नौसैनिक अड्डा चीन के लिए बहुत ही मुश्किलें पैदा कर देगा। अफ्रीका की एक एक चीज़ पर भारत की निगाह होगी कि कौन सी चीज़ अफ्रीका से जा रही है चीन में, और इसीलिए ये भारत के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा और साथ ही एक बहुत ही बड़े प्राइड का भी विषय भारत के लिए होगा, क्योंकि आप देखिए कि अगर दुनिया में किसने विदेशों में सैन्य अड्डा बनाए हैं तो भारत और चीन दुनिया की टॉप फोर जो मतलब कि मोस्ट पावरफुल कंट्रीज में आते हैं। चीन का सिर्फ एकमात्र सैन्य अड्डा है जिबूती में, जी हाँ। उसके अलावा भारत का ये पहला सैन्य अड्डा होगा। इसके अलावा सिर्फ रूस के दो तीन सैन्य अड्डे हैं, वहीं अमेरिका के तो खैर बहुत सारे सैन्य अड्डे हैं, उसके उसके पास तो एयरबेस भी है बहुत सारे। लेकिन दुनिया के तमाम देशों में अगर आप देखेंगे तो जिनके पास बहुत ज़्यादा कैपेबिलिटी होती है, बहुत ज़्यादा ताकतवर देश होते हैं, वही विदेशों में सैन्य अड्डा सेटअप कर सकते हैं और उन्हें ही एक बड़ी सुपर पावर का दर्जा भी दिया जाता है। तो आपका क्या मानना है इस पूरी खबर पर, कमेंट करके जरूर बताएगा। साथ ही वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। Thank you for watching video.